प्यारे बच्चों नमस्कार। आज की ऑनलाइन क्लास में आपका स्वागत है। हम कक्षा सात विषय गणित अध्याय एक पूर्णांक कार्यपुस्तिका के प्रश्नों को हल कर रहे थे, तो हमने इसके पांच पेज हल कर लिए थे। आगे हम आज इसका छठा पेज हल करेंगे। तो जो बच्चे चैनल पर नए हैं, जिन बच्चों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर दें और शेयर कर दें। तो शुरू करते हैं आज की क्लास पेज नंबर छः। पेज नंबर छः पर लिखा हुआ है, देखो, अगर हम एक संख्या को, अगर हम एक संख्या ए को दूसरी बी संख्या बी और तीसरी को सी लिखें, जैसे ए बराबर दो, बी बराबर तीन और सी बराबर एक, तो यहाँ तो क्या यह लिखना सही होगा? करके देखें। ए जमा बी जमा सी इस प्रकार लिखें और फिर इसके क्रम बदल दें, इस प्रकार लिखें, तो क्या ये सही है? हम लिख के देख लेते हैं। चलो ए का पहले इस तरीके से लिखते हैं। ए का मान कितना है, देखो यहाँ पर दिया हुआ है दो, प्लस में बी का मान तीन है, ब्रैकेट और जमा सी का मान लिखना है एक है, ठीक है, बराबर ए का मान पहले लिखेंगे दो है, प्लस ब्रैकेट लगा करके बी जमा सी लिखेंगे तो तीन जमा एक है। जब हम इसको हल करते हैं, जब हम इसको हल करते हैं तो दो और एक तीन, सॉरी दो और तीन पाँच, पाँच और एक छः आ गया, इधर भी तीन और एक चार, चार और दो छः, तो ये बिल्कुल सही बात है, ठीक है। इस तरीके से हम इसको लिख सकते हैं। तो क्या यह लिखना सही होगा? तो हाँ, हाँ यह लिखना सही होगा बिल्कुल, ठीक है। तो आप कर लोगे। आगे एक सारणी दी हुई है, कुछ अन्य संख्याएं लो और करके देखो। तो प्यारे बच्चों आपको भी इस तरीके से अन्य संख्याएं लेकर के करके देखना है। जैसे मैंने ए का मान तीन ले लिया, बी का मान एक ले लिया, सी का मान चार ले लिया, ठीक है। मैं एक उदाहरण आपको करवा देता हूँ। पहले आपको लिखना है ए जमा बी, तो तीन जमा एक, फिर लिखना है बी जमा सी, बी का मान एक है और इसका चार है। फिर लिखना है ए जमा बी जमा सी, तो ब्रैकेट के अंदर ए जमा बी, तो यानी तीन जमा एक और फिर ब्रैकेट जमा सी का मान लिखना है हमें कितना है, चार, ठीक है। तो इसको हमने हल किया चार आया, इसको हमने हल किया पाँच आया, इसको हमने हल किया तीन और एक चार और चार आठ आया। इसी प्रकार से यहाँ पर मैं इस लाइन खींच देता हूँ। यहाँ पर ए जमा बी जमा सी, ए का मान तीन जमा बी का मान एक और सी का मान चार, ब्रैकेट में लिखा तो चार एक पाँच, पाँच तीन आठ आया। अब देखो दोबारा से लिखना पड़ेगा। देखो तीन एक चार लिया तो ती ए जमा बी जो सीधा ही जोड़ देता हूँ मैं, ए जमा बी करो कितना आया चार, बी जमा सी करो कितना आया पाँच। अब इस तरीके से जोड़ो, ए जमा बी जमा सी तो कितना आएगा, ए जमा बी जमा सी कितना आएगा आठ। इस तरीके से भी जोड़ लो कितना आएगा आठ। क्या ये दोनों बराबर हैं? देखो ये दोनों बराबर हैं तो हाँ। तो आप कोई भी उदाहरण लिख करके आप अपनी कॉपी में ऐसे कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पर स्क्रीन पर छोटा पड़ रहा है तो मैंने इसको सीधा ही लिख दिया, तो आप आसानी से इसके ऐसे उदाहरण अपनी तरफ से कोई भी लिख करके कर लोगे। पहली दो संख्याओं से तीसरी संख्या जोड़ने पर प्राप्त मान दूसरी और तीसरी संख्या के योग में पहली संख्या जोड़ने से प्राप्त मान के बराबर होता है, बिल्कुल होता है। अगर हमारे पास तीन संख्याएं हैं, पहले दो जोड़ दो फिर उसमें तीसरी जोड़ दो, पहली में दूसरी और तीसरी का जोड़ जोड़ लो, चाहे बराबर आएगा, ऐसे वो कह रहा है, ठीक है। आगे है, यह तो पूर्ण संख्याओं के योग के साहचर्य का नियम है, बिल्कुल है। ये पूर्ण संख्याओं के योग के किसका नियम है, साहचर्य का नियम इसे कहते हैं, योग में ऐसा लागू होता है। आगे देखो, <clears throat> निम्न सवालों को हल करके लिखिए, देखिए ये सत्य है या असत्य। तो देखो पच्चीस जमा पंद्रह, पंद्रह जमा पच्चीस, यानी योग का क्रम विनिमय है, ये पलट के लिखा हुआ है, तो इधर वाले का जोड़ भी चालीस है और इधर वाले का जोड़ भी चालीस है, तो ये क्या है, सत्य है, ठीक है। आगे इसमें देखो एक सौ आठ जमा पैंतालीस है और पैंतालीस जमा एक सौ अठारह है, तो यहाँ पर एक सौ आठ जमा पैंतालीस है, पैंतालीस तो है लेकिन ये दूसरी संख्या बदल दी यहाँ पर, तो इसका जोड़ तो आएगा एक सौ तिरपन और इसका आएगा एक सौ तिरसठ, तो ये बराबर नहीं है, तो ये क्या हो गया, असत्य हो गया। आगे है सोलह जमा जीरो, क्या सोलह में जीरो जोड़ते हैं जीरो आता है? बिल्कुल नहीं आता, सोलह आता है उत्तर इसका, तो ये भी गलत दे रखा है। आगे देखो इसमें क्या है, गुणन क्रम विनिमय है, तो गुणन में दो एकम दो, दो तिया छः, इधर वाला भी दो, दो तिया छः, छः एकम छः, तो बराबर आता है, तो ये सत्य है, ठीक है। इसमें देखो अट्ठाईस जमा चौदह जमा पाँच, फिर अट्ठाईस जमा चौदह जमा पाँच, संख्याएं वही है, संख्याएं वही है, तो जोड़ क्रम विनिमय सैंतालीस आएगा इधर और इधर भी सैंतालीस आएगा, तो ये भी सत्य है, ठीक है। आगे है पंद्रह गुणा सोलह, पंद्रह गुणा सोलह, अगर इनको हम गुणा करें तो ये आ गया दो सौ चालीस, इधर सोलह गुणा पंद्रह है तो इसका भी दो सौ चालीस आ रहा है। ये गुणन क्रम विनिमय है, यानी गुणा का क्रम बदला हुआ है, तो ये भी सत्य है, ठीक है। आप इस तरीके से इसको करके देख लेंगे। आगे चलते हैं नेक्स्ट पेज पर।
नेक्स्ट पेज में भी आगे सत्य असत्य वाले और बचे हुए हैं, तो देखते हैं। पहला पाँच गुणा छः जमा तीन और पाँच गुणा छः पाँच जमा तीन। तो पहले तो <clears throat> ब्रैकेट हल करनी होती है, छः जमा तीन कितना हो गया, छः जमा तीन, इसको जोड़ा नौ, नौ पाँच पैंतालीस, ठीक है। अब देखो यहाँ प्लस है, यहाँ गुणा है, ब्रैकेट अगर ना हो तो पहले भागु कोष्टक के नियम के अनुसार पहले ब्रैकेट फिर भाग फिर गुणा। तो यहाँ पर छः पाँच तीस और पाँच तीन पंद्रह, ये तीस हो गया, ये पंद्रह हो गया, तो कितना आया पैंतालीस, तो ये भी बराबर आया, तो ये भी सत्य है। आगे है देखो पंद्रह गुणा आठ माइनस तीन, यहाँ पर है पंद्रह गुणा आठ माइनस तीन, तो यहाँ पर पहले ब्रैकेट हल होगी, आठ में से तीन गया, यहाँ पर पाँच, पंद्रह पाँच पिचहत्तर आया। अब देखो यहाँ पर पहले गुणा होगी, क्या होगी गुणा, पंद्रह अट्ठा एक सौ बीस, एक सौ बीस में से तीन गए एक सौ सत्रह, तो बराबर आए क्या, नहीं आए, तो ये क्या हो गया, असत्य हो गया। पाँच में से दो गए और दो में से पाँच गया, पाँच में से दो जाएंगे तीन और दो में से पाँच जाएगा तो बराबर क्या बचेंगे, माइनस का तीन, तो ये भी बराबर नहीं है, तो ये भी क्या हो गया, असत्य हो गया। आगे सोलह माइनस तीन माइनस दो, पहले ब्रैकेट हल होगी, सोलह में से तीन गए, सोलह में से तीन गए तेरह और तेरह में से दो गए ग्यारह। इधर देखो पहले ब्रैकेट होगी, तीन में से दो गया एक और एक बचेगा ब्रैकेट के अंदर, फिर माइनस एक होगा, तो यहाँ कितना बचेगा पंद्रह, तो ये भी बराबर नहीं आया, तो ये भी क्या है, असत्य है। तो इस तरीके से आप कर लोगे। आगे है सवाल किए बिना रिक्त स्थान भरिए। तो देखो यहाँ पर अठा अड़सठ गुणा पैंतालीस है, तो यहाँ पर गुणन क्रम में है, तो पैंतालीस पहले लिख दिया तो अड़सठ बाद में आएगा। यहाँ पर जोड़ है चालीस जमा बयालीस, एक संख्या बाद में लिख दी तो बयालीस वाली यहाँ आ जाएगी। यहाँ पर नौ जमा जीरो है तो यहाँ पर जीरो नंबर जीरो जमा नौ हो जाएगा, तो यहाँ नौ उन्नीस गुणा जीरो है तो यहाँ पर जीरो गुणा उन्नीस हो जाएगा, तो इनकी गुणा जीरो आएगी ही। यहाँ पर पाँच गुणा एक है तो यहाँ एक गुणा पाँच हो जाएगा। यहाँ पर देखो सब में जोड़ है, तो यहाँ पर संख्या देखो पंद्रह और आठ, तो यहाँ तो पंद्रह आएगा, यहाँ पर चालीस आएगा। यहाँ देखो इसमें पंद्रह गुणा दस जमा पाँच, यहाँ पर बारह गुणा दस, बारह यानी ब्रैकेट के अंदर दस और जमा पाँच है, इन बारह से इसको भी गुणा है और इसको भी गुणा है, तो यहाँ क्या आएगा, बारह आएगा। तो यहाँ देखो ब्रैकेट के अंदर छः माइनस तीन है, तो नौ से छः को भी गुणा करेंगे और नौ से तीन को भी गुणा करेंगे, तो दोनों में क्या आएगा, नौ नौ आएगा। खाली स्थान हमें भरने थे। आगे है क्रम विनिमय गुणधर्म की जांच करके देखिए और निष्कर्ष निकालें। अब देखो अठारह जमा सोलह, अठारह जमा सोलह का जो जोड़ आएगा वो भी सोलह जमा अठारह का आएगा, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। जोड़ लो आठ और छः चौदह, दो और एक तीन चौंतीस, इसका भी चौंतीस। अब देखो यहाँ पाँच में से पाँच गया जीरो और दो में से एक गया दस। अब अगर हम क्या करें, इनको पलटे, पंद्रह में से पच्चीस घटाएं तो देखो माइनस का दस बच रहा है, तो यहाँ ये लागू नहीं हुआ, यहाँ लागू हो जाएगा। इसको कैसे ही जोड़ लो, तो अठारह जमा बारह जोड़ लो, बराबर आएगा। गुणा में भी बराबर आएगा, बारह गुणा अट्ठाईस कर लो चाहे अट्ठाईस गुणा बारह कर लो, तो यहाँ भी बराबर आएगा। यहाँ माइनस है, यहाँ बराबर नहीं आएगा। तो देखो क्रम विनिमय गुणधर्म की जांच करिए, देखिए और निष्कर्ष निकालिए। पहला क्या निष्कर्ष लिखेंगे यहाँ पर, पहले में लिखेंगे योग क्रम विनिमय विनिमय साहचर्य है, साहचर्य है। और दूसरे में यहाँ लिखेंगे गुणन क्रम विनिमय साहचर्य है। तीसरे में क्या लिखेंगे, घटाओ क्रम विनिमय साहचर्य नहीं है, विनिमय साहचर्य नहीं है, आप लिख लोगे, ठीक है। योग क्रम विनिमय साहचर्य है, गुणन क्रम विनिमय साहचर्य नहीं है, घटाओ क्रम विनिमय साहचर्य नहीं है, ठीक है। तो योग और गुणा में तो लागू होता है, लेकिन उसमें नहीं होता घटाओ में। आगे देखो पेज नंबर जो नेक्स्ट है आपका आठ नंबर पेज, उसमें अठारहवां प्रश्न है, रिक्त स्थान भरना है इसके अंदर भी आपको। तो ये देखो और ये देखो, पहले ब्रैकेट हल करनी होती है, ब्रैकेट हल करनी होती है, हमें पता है। इस ब्रैकेट को हल करेंगे तो ये माइनस का दो, ये माइनस का तीन, दोनों जुड़ जाएंगे, माइनस के पाँच हो जाएंगे। और फिर ब्रैकेट खोलेंगे, ये भी माइनस का पाँच है, बाहर इस ब्रैकेट के अंदर माइनस पाँच आया, बाहर भी माइनस पाँच है, तो क्या आ गया दस माइनस का बराबर। इधर वालों को हल करेंगे तो पहले ब्रैकेट हल करेंगे, ये पाँच माइनस का, ये तीन प्लस का है, तो तीन में से पाँच गया, माइनस का दो बचेगा, इधर माइनस दो है, और ब्रैकेट जब खोलेंगे तो माइनस और माइनस दो अंदर बचा हुआ हो जाएगा प्लस का, क्या हो जाएगा प्लस का। तो यहाँ तो दस आ गया और इधर देखो इधर माइनस दस आ गया और इधर क्या आ गया जीरो आ गया, दो में से दो गया जीरो। क्या दोनों का मान बराबर है? नहीं है। क्या है? नहीं है, ठीक है। क्या लिखोगे? नहीं है। तो पहला खाली स्थान हो गया, इसको मैं साफ कर देता हूँ। दूसरे पे चलते हैं। कुछ अन्य पूर्णांक संख्याएं ले और देखो कि ए माइनस बी पहले जो यानी तीन मान लो ए और बी सी के, पहले दोनों को घटाओ और उसमें से सी घटाओ, तो ऐसे मान ले सकते हैं हम। ए का मान चलो तीन ले लें, बी का मान चलो हम एक ले लें माइनस का, और सी का मान हम प्लस के ही ले लेते हैं, चलो प्लस के मान ले लेते हैं। ए का मान हमने क्या ले लिया तीन, बी का मान एक ले लिया और सी का मान चार ले लिया, ठीक है। तो पहले में ए में से बी घटाएंगे, तीन माइनस एक, और फिर उसमें से माइनस करेंगे सी। पहले इसको हल करेंगे, तीन में से एक गया दो, ये हो जाएगा दो माइनस चार, तो माइनस का कितना बच गया दो। अब इधर वाले में देखते हैं ऐसे लिख के, पहले ए लिखेंगे, ए का मान कितना लिया हमने तीन, फिर माइनस लिखेंगे और फिर बी, बी का मान कितना लिया ए, और फिर उसमें से सी माइनस करेंगे। अब देखो यहाँ तीन है, ब्रैकेट हल करेंगे तो माइनस का तीन बचेगा, माइनस बाहर माइनस अंदर माइनस, तो क्या हो गया प्लस का तीन, क्या आ गया जीरो, तो इधर माइनस दो आ रहा है, इधर जीरो आ रहा है, तो देखो क्या <clears throat> बराबर है नहीं है, क्या बराबर है नहीं है। इससे तुम क्या निष्कर्ष निकाल सकते हो, तो यहाँ पर लिखेंगे घटाओ में क्रम विनिमय साहचर्य नहीं है, विनिमय साहचर्य नियम नहीं है। लिख लोगे निष्कर्ष में यही देख रहे हो आप, तीन संख्याएं ले, अगर हम पहले ए में से बी घटाएं और फिर उस जो मान है उसमें से सी घटाएं, और फिर दूसरे में क्या करें ए के मान में से बी में से सी घटाकर वो घटाएं तो बराबर नहीं आ रहा। यदि किसी पूर्णांक जैसे माइनस तीन, चार, माइनस सात में अगर शून्य जोड़ा जाए तो क्या संख्याएं मिलती हैं लिखो। अब देखो माइनस तीन में जोड़ा जीरो तो क्या माइनस तीन ही मिलेगी, माइनस सात में जीरो जोड़ा तो माइनस सात ही मिलेगी, चार में जीरो जोड़ा तो चार ही मिलेगी, माइनस दस में जीरो जोड़ा तो माइनस दस ही मिलेगी। ठीक है, आगे है यदि शून्य को घटाया जाए, घटाया जाए तो भी माइनस तीन, घटा दो चाहे तो भी माइनस तीन, यहाँ पर चार, यहाँ पर दस, तो शून्य का कोई फर्क नहीं पड़ रहा यहाँ पर। तो क्या लिखेंगे, क्या ये सभी संख्याएं पूर्णांक है? हाँ पूर्णांक है। तो क्या लिखेंगे, किसी पूर्णांक में से, किसी पूर्णांक में से शून्य घटाएं या जोड़ें, घटाएं या जोड़ें, वह पूर्णांक स्वयं आ जाता है, पूर्णांक स्वयं आ जाता है, आ जाता है, वही संख्या आ जाती है, चाहे उसमें से घटा लो शून्य को चाहे जोड़ लो, कोई फर्क नहीं पड़ता। तो ये था हमारा पेज नंबर आठ। अब हम चलते हैं पेज नंबर नौ की तरफ।
तो पेज नंबर नौ में बीसवां प्रश्न जो है इसमें आप देखो, बीसवें प्रश्न के अंदर तीन को माइनस तीन से गुणा किया है माइनस नौ आया, तीन को दो, माइनस तीन को दो से गुणा किया माइनस छः आया, माइनस तीन को एक से गुणा किया माइनस तीन आया, माइनस तीन को जीरो से गुणा किया जीरो आया। अब देखो जैसे माइनस तीन को तीन दो एक जीरो से गुणा करते जाते हैं तो गुणनफल बढ़ता जाता है। इस गुणनफल में कोई पैटर्न लिखो, कोई पैटर्न प्राप्त होता है। देखो नौ में से नौ में से क्या कर रहे हैं हम यहाँ पर, तीन जोड़ रहे हैं, नौ में तीन जोड़े माइनस छः आ गया, यहाँ पे छः में तीन जोड़े माइनस तीन आ जाएगा, माइनस तीन में तीन जोड़े तीन जीरो आ जाएगा। देखो माइनस नौ में यहाँ पर तीन जोड़ो कितना आएगा माइनस छः, माइनस छः में तीन जोड़ो कितना आएगा माइनस तीन, माइनस तीन में कितना जोड़ो तीन कितना आएगा जीरो। तो यही पैटर्न प्राप्त हो रहा है। तो क्या लिखेंगे, प्रत्येक गुणनफल, प्रत्येक गुणनफल पिछले गुणनफल में, पिछले गुणनफल में तीन जोड़कर आता है, तीन जोड़कर आता है। ठीक है, तो ये एक पैटर्न हमें प्राप्त हो गया। आगे चलते हैं, इस पैटर्न को आगे बढ़ाओ। तो इस पैटर्न में देखो तीन माइनस तीन और तीन की गुणा माइनस नौ, माइनस तीन और दो की गुणा माइनस छः, माइनस तीन और एक की गुणा माइनस तीन, तीन की गुणा जीरो, माइनस माइनस है दोनों तो प्लस का तीन हो जाएगा, यहाँ पर भी माइनस के हैं दोनों तो प्लस का छः हो जाएगा। इस आधार पर तुम क्या निष्कर्ष निकालते हो, तो यहाँ पहले के अंदर तो यहाँ तक तो पहले में, दूसरे में, तीसरे में और चौथे में यहाँ तक तो क्या है तीन, यहाँ पहले माइनस नौ फिर तीन जोड़ रहे हैं, तीन जो, जोड़ते जा रहे हैं, तीन जुड़ता ही जा रहा है सभी में। तो इसमें क्या लिखेंगे, प्रत्येक गुणनफल, प्रत्येक गुणनफल तीन घटाने पर, प्रत्येक गुणनफल, गुणनफल पिछले गुणनफल में, पिछले गुणनफल में तीन जोड़ने पर आता है, तीन जोड़ने पर आता है। तो ऐसा ही हमें प्राप्त हो रहा है पैटर्न। माइनस नौ में तीन जोड़ो छः आएगा, माइनस छः में तीन जोड़ो माइनस तीन आएगा, जी इसमें <clears throat> जीरो में तीन जोड़ो तीन आ गया और तीन में तीन जोड़ो छः आ गया, तो जोड़ने पर हमें प्राप्त हो रहा है। ठीक है, आगे है निम्न को गुणा करें।
माइनस तीन और माइनस दो को गुणा करेंगे तो दोनों माइनस की गुणा प्लस की छः हो जाएगी। माइनस पाँच और माइनस एक की गुणा पाँच छः कम पाँच, ये भी दोनों माइनस के तो प्लस में आएगी बारह छिका बहत्तर, तो ये भी माइनस के हैं तो प्लस की आएगी तो बारह सौ आ जाएगी, बारह दाए बारह सौ, एक सौ बीस दाए बारह सौ, और यहाँ पर माइनस दो और माइनस तीन की तो ये भी प्लस में आएगी, और यहाँ पर बारह छः के बहत्तर ये भी प्लस में आएगी। क्या इन प्राप्त गुणनफलों में किसी के मान समान हैं? तो मैं इनको यहाँ नंबरिंग कर देता हूँ, एक दो तीन, यहाँ पर चार पाँच और छः। क्या इनके मान जो हैं वो, क्या इन गुणनफलों में किसी के मान समान हैं? हाँ। किस किस के हैं? तो देखो आप, एक और तीन के हैं, ये भी छः है और ये भी छः है, एक व तीन के मान, कोमा यहाँ पर दो और छः के मान, दो और छः के मान बराबर हैं। ऐसा क्यों है? क्रम विनिमय के कारण है। क्या है? क्रम विनिमय के कारण, क्रम विनिमय कारण है इसका। देखो यहाँ पर क्या है, माइनस छः और बारह को जोड़ा है, फिर बारह माइनस छः, क्रम ही तो पलटा है, रकम तो वही है। तो यहाँ पर तीन गुणा दो है, यहाँ पर दो गुणा तीन, बात तो एक ही है, तो ऐसा क्रम विनिमय के कारण होता है। ठीक है, तो आगे चलते हैं नेक्स्ट पेज पर। नेक्स्ट पेज में क्या है, माइनस पाँच गुणा माइनस चार गुणा माइनस तीन की गुणा दो छात्रों ने इस प्रकार से की। तो यहाँ पर छात्र एक ने क्या किया, तीनों को पहले इन दो को गुणा किया। तो देखो इन दो को गुणा करने पर माइनस और माइनस की गुणा प्लस की बीस आ गई, फिर इस तीन से गुणा कर रहा है तो ठीक करा है इसने, माइनस साठ आया है। इसके बाद में दूसरा छात्र जो है वो पहले इन दो को गुणा करता है, तो इनकी प्लस बारह आ गई, इधर माइनस पाँच है, फिर प्लस और बारह के गुणा माइनस साठ आ गई। क्या दोनों ने सही किया? हाँ। क्या लिखेंगे? हाँ। तो यहाँ पर कौन सा नियम लग रहा है? गुणन क्रम विनिमय, गुणन क्रम विनिमय लिख लोगे आप। क्या लिख लोगे? गुणन गुणन क्रम विनिमय। ठीक है, अब तुम भी करो और दोनों तरीकों से करो भाई। तो पहले क्या करो, तीन और दो की गुणा कर लो, तो तीन दूनी छः माइनस का गुणा पाँच, तो छः पाँच तीस माइनस का आया। अब इसको हम ऐसे भी कर सकते हैं, तीन गुणा माइनस दो गुणा पाँच, ऐसे भी कर सकते हैं। तो तीन गुणा में इधर माइनस दस आया और माइनस दस और तीन की गुणा माइनस तीस आई, तो ऐसे भी हम इसको कर सकते हैं। ठीक है, दोनों तरीके से। अब आगे देखो दूसरा भाग है, इसको भी हम ऐसे ही कर सकते हैं। पहले इन दोनों की गुणा करो, तो क्या आया? माइनस छः, माइनस छः और माइनस छः और छः की गुणा छत्तीस प्लस का। अब क्या करो, माइनस तीन यहाँ रखो, पहले इन दोनों के गुणा कर लो, दो गुणा माइनस छः, तो इधर माइनस तीन, इधर माइनस का बारह, तो छत्तीस प्लस का आ गया। तो ऐसा हम कर सकते हैं। आगे वाले में देखो क्या है, इसमें गुणा करो, पहले इन दोनों के गुणा कर लो, माइनस बीस आ जाएगा और चार आ जाएगा, बीस चौके अस्सी। अब इसको माइनस दस को और गुणा पहले इनकी गुणा कर लो, माइनस दो गुणा चार, तो माइनस दस गुणा में माइनस का आठ, या माइनस नंबर आठ प्लस अस्सी हो गया। इससे क्या निष्कर्ष निकाल सकते हैं, इससे क्या निकास निष्कर्ष निकाल सकते हैं, तो इसमें भी आप गुणन क्रम विनिमय है, क्या है, गुणनफल क्रम विनिमय है, विनिमय लागू होता है यहाँ पर भी। ठीक है, आगे चलते हैं नेक्स्ट पेज की तरफ। तो प्यारे बच्चों आज हम इतना ही करेंगे पेज नंबर दस तक, बाकी के जो पेज बच गए तीन, ग्यारह, बारह, तेरह, वो हम कल करेंगे। तो उम्मीद करता हूँ कि जितना हमने किया वो समझ में आया होगा। धन्यवाद।